ये आपकी फिफ्थ सीरीज़ है क्वेश्चंस की। इसमें हम आपके फिर से इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस शेयर करने वाले हैं और ये क्वेश्चंस सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इसमें कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आपके TG2 में तो लगभग मोस्टली सभी क्वेश्चंस आ चुके हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से क्वेश्चंस लिए गए हैं और इनका सॉल्यूशंस बनाया गया है। और जो कुछ क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस आपके आईटीआई एग्जाम में, एनसीवीटी में पूछे जा चुके हैं। और आप जब सीटीआई का एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं तो सीटीआई में भी लगभग इन्हीं में से क्वेश्चंस आते हैं। बस ये हो सकता है कि क्वेश्चंस का टाइप थोड़ा सा चेंज किया गया हो। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं उस इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो के साथ कनेक्टेड रहने के लिए इसको आप बेल आइकन ज़रूर दबाएँ, जिससे कि आपके पास सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो ये जो क्वेश्चंस हैं, एक क्वेश्चन में से करने के बाद आप चार क्वेश्चंस के तैयार करने के योग्य हो जाते हो, क्योंकि हम इसमें ये तक डिस्कस कर रहे हैं कि बाकी जो मटेरियल है वो या बाकी जो तीन पॉइंट्स नहीं है तो क्यों नहीं है। जैसे हमारे पास एक क्वेश्चन आता है थर्टी टू, आपकी स्क्रीन में है, आप देख सकते हैं। What is a paramagnetic material, what is a paramagnetic material, अनुचुंबकीय पदार्थ कौन सा है। तो इसमें आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि अनुचुंबकीय पदार्थ कौन से होते हैं और इन पदार्थ का क्या मतलब है, इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है। तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस, ये वो सब्सटेंस होते हैं जब आप इनके बगल में चुंबक लेके आते हैं तो चुंबक इन की तरफ ये थोड़ा सा अट्रैक्टेड होते हैं, मतलब ये चुंबक की तरफ थोड़ा सा आकर्षित होते हैं, तो उनको बोलते हैं पैरामैग्नेटिक मटेरियल। और जैसे ही चुंबक हटा दिया जाता है तो ये वापस अपनी यथास्थिति में आ जाते हैं। दूसरे होते हैं आपके, इसको बोलते हैं अनुचुंबकीय पदार्थ। दूसरे होते हैं आपको डायामैग्नेटिक सब्सटेंस। तो उसमें क्या होता है, वो पदार्थ जो होते हैं जब चुंबक आता है तो वो चुंबक से दूर भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन जैसे ही चुंबक हटाया जाता है तो वो अपनी यथास्थिति मेंटेन कर लेते हैं। तो इसका जो एक है, जो इसका आंसर वो है एयर, वायु। और इसको आप डिटेल में जाने के लिए तीस जो तेरहवां क्वेश्चन है उसको देख सकते हैं, जो आपको हमारे सेकंड वीडियो सेट में मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, which method of magnetization is used to make commercial purpose permanent magnet. चुंबीकरण की किस विधि का उपयोग व्यावसायिक उद्देश्य को स्थायी चुंबक बनाने के लिए किया जाता है। तो व्यवसाय मतलब बहुत बड़े-बड़े चुंबक आपको बनाने हैं, तो उसके लिए आप किस चीज़ का, कौन सी विधि का इस्तेमाल करेंगे। तो इसका है answer induction method. Induction method में क्या होता है, इस मेथड में आप क्या करते हैं, एक आयरन पीस लेते हैं, एक लोहे का टुकड़ा लेते हैं और उसके चारों तरफ तार को लपेट देते हैं। इसको बोला जाता है कोर। मतलब एक पदार्थ या एक कोर या एक धातु जिसके चारों तरफ आपने क्या किया, एक तार को लपेट दिया कॉपर वायर को, और उसमें आपने क्या किया, डीसी सप्लाई दे दी। तो क्या होगा, ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा, ये एक बहुत बड़ा मैग्नेट बन जाएगा। तो इस विधि को बोलते हैं induction method. Single touch method, इसमें क्या होता है, किसी भी पदार्थ में आप चुंबक बार बार लगा के छोड़ते हैं जिससे वो उसमें चुंबकीय गुण डेवलप हो जाता है। तो जो इंडक्शन मेथड है इससे आप बहुत बड़े मैग्नेट बना सकते हैं या बहुत ही ज़्यादा इंटेंसिटी और तीव्रता के चुंबक बना सकते हैं। तो ये आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें आप देख सकते हैं लिखा हुआ है desired magnetic field strength magnets can easily made through induction. तो जो हमारी इच्छा अनुसार चुंबकीय पदार्थ को अगर बनाना होता है तो हम इंडक्शन मेथड का इस्तेमाल करते हैं, मतलब प्रेरण विधि का इस्तेमाल करके हम अपने आवश्यकता अनुसार चुंबक बना लेते हैं। तो इंडस्ट्री जो होती है उसमें हमें जिसकी आवश्यकता होती है, जितने चुंबक की, हम उतना बना लेते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या है, what is the effect of inductance if the distance between turns increased. यदि चुम घुमाव के बीच की दूरी बढ़ाते हैं तो प्रेरण का प्रभाव क्या है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर कोई कॉयल है, कोई कुंडली है आपके पास, अगर उसके आप दो छल्लों के बीच की दूरी को बढ़ा देते हैं तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं जो उसका इंडक्टेंस है, जो उसका इंडक्टेंस है मतलब एल, जो उसका प्रेरण है वो बढ़ जाएगा, एल जो है उसका वो बढ़ जाएगा। और क्यों बढ़ेगा आप देख सकते हैं इसमें, when the distance between the coils is increased, magnetic field flux linked with the secondary coil get decreased and mutually induction of pair of coil decreases. इसका मतलब ये है जो आपका एक कॉयल से दूसरी कॉयल के बीच में जो है आपका चुंबक जो जा रहा है वो क्या होगा, वो बढ़ जाएगा। और एक कॉयल का जो चुंबक है वो दूसरी कॉयल से कम लिंक होगा, और कम लिंक होगा तो जो क्या होगा, इसकी वजह से जो दोनों चुंबक के बीच में, अ, दोनों चुंबक के बीच में जो विकर्षण होगा वो कम हो जाएगा, और जब विकर्षण कम हो जाएगा तो उसकी वजह से क्या होगा, जो इंडक्टेंस है वो बढ़ जाएगा, और इंडक्टेंस बढ़ जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, what is the function of dielectric insulator in capacitor. तो डाई इलेक्ट्रिक इंसुलेटर मतलब संधारित्र में पराविद्युत कुचालक का क्या कार्य है। तो जो भी कैपेसिटर होता है या संधारित्र होता है उसमें जो भी चीज़ हम बीच में मटेरियल डाल देते हैं उसका सिर्फ और सिर्फ दो प्लेटों के बीच में जिस भी चीज़ का इस्तेमाल कर देते हैं उसका सिर्फ मेन पर्पज़ ये होता है कि वो जो करंट का जो बहाव है उसको किसी तरीके से रोकना, और क्योंकि करंट के बहाव को जब रोकेंगे तो उसका जो संधारित्र है वो बढ़ेगा, और इसीलिए संधारित्र का प्रयोग किया जा रहा है। तो इसका आंसर जो हो गया क्या हो गया, prevents any current flow between plates, मतलब दो प्लेटों के बीच में धारा के प्रवाह को रोकना, अवरुद्ध करना, क्योंकि ये जो पदार्थ है ये कुचालक है तो ये धारा के प्रभाव को रोकेगा। अब आप इसमें देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है a dielectric is basically an insulator. An insulator is used to stop the current from flowing, as both the job of capacitor and dielectric is to stop the current from flowing. Placing a dielectric in between the plates of the capacitor will increase the capacitance as a result. तो इसका क्या मतलब है, एक पराविद्युत चुंबक के मूल रूप से एक इंसुलेटर है, कुचालक है। एक कुचालक का उपयोग करंट को बहने से रोकने के लिए किया जाता है। चूँकि संधारित्र और पराविद्युत कुचालक दोनों का काम वर्तमान प्रवाह, ये जो वर्तमान है ये धारा है, करंट, धारा प्रवाह को रोकना है, इसलिए संधारित्र की प्लेटों के बीच एक पराविद्युत कुचालक रखने से परिणामी धारा बढ़ जाती है। इसका मतलब ये है कि इसका जो कैपेसिटेंस है वो बढ़ जाता है अगर आप इन दोनों के बीच में एक कुचालक डाल देते हैं। और कुचालक क्या होता है, धारा के प्रवाह को रोकने की कोशिश करता है। तो आप देख सकते हैं इस पर साफ-साफ लिखा हुआ है prevents any current from flowing, प्लेटों के बीच में धारा प्रवाह को रोकता है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which factor is determining the value of capacitance in a capacitor. तो संधारित्र में धारिता का मान किस कारण के द्वारा निर्धारित हो रहा है। तो इसमें आंसर क्वेश्चन दिए हुए ए एरिया ऑफ प्लेट मतलब प्लेटों की क्षेत्रफल, बी शेप ऑफ प्लेट प्लेटों का आकार, मटेरियल ऑफ प्लेट प्लेटों का किस मटेरियल से बना हुआ है, डी थिकनेस ऑफ प्लेट प्लेटों की मोटाई। तो आप देख सकते हैं refers to क्वेश्चन number 30, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है C equal to E naught A by D. तो जो आपका ये होता है कैपेसिटेंस होता है, संधारिता होता है, ये आपका C equal to E naught A by D. A मतलब प्लेटों का एरिया, प्लेटों का क्षेत्रफल पर डिपेंड करता है, जो इसका पहला ऑप्शन दिया है। दूसरा, ये विक्रमानुपाती होता है दोनों प्लेटों के दूरी के, और जो प्लेटों के बीच में आपने मटेरियल इस्तेमाल किया होता है उस पर भी ये निर्भर करता है, उसको बोलते हैं ई नॉट. तो आप देख सकते हैं इसका जो सही आंसर है वो ए है। बाकी डिटेल में जाने के लिए आप हमारे 30 नंबर जो क्वेश्चन है ऊपर उसको रिफर कर सकते हैं वीडियो 3 में। Which type of capacitor are used in R F coupling circuit? R F युग्म में किस प्रकार के संधारित्र का उपयोग किया जाता है? Which type of capacitors are used in R F coupling circuit? तो जो आर एफ कपलिंग सर्किट होते हैं इसमें किस प्रकार का संधारित्र प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन से भी आंसर प्राप्त होता है। एक क्वेश्चन आया था TG2 में कि जो आपका आर एफ कपलिंग सर्किट होता है उसमें क्या इस्तेमाल होता है, कैपेसिटर होता है, इंडक्टर होता है, प्रतिरोध होता है, एल सी आर होता है। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन से भी आपको आंसर मिल रहा है, तो इससे पता चल रहा है कि उसमें संधारित्र का प्रयोग होता है। तो इसके जो ऑप्शंस है वो आप देख सकते हैं, इसमें दिया है टेंटलियम, मोनोलिथिक, इलेक्ट्रोलिटिक, मेटलाइज्ड पॉलीप्रोपिलीन। तो आप देख सकते हैं जो आर एफ कपलिंग सर्किट का जो संधारित्र होता है इसमें आपका मोनोलिथिक कैपेसिटर का इस्तेमाल किया जाता है। Monolithic capacitor, polyester film capacitor, ये दोनों एक ही प्रकार के कैपेसिटर होते हैं। Are generally used as their compact dimensions are design for high density applications with limited space. Ceramic these offer low cost and high capacitance in small physical size. तो मोनोलिथिक कैपेसिटर जो होते हैं आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है आंसर में कि मोनोलिथिक जो कैपेसिटर होते हैं इनका इस्तेमाल हर उस जगह पे किया जाता है जहाँ पे साइज़ बहुत कम हो, कैपेसिटेंस बहुत अधिक इस्तेमाल किया जाना हो और जहाँ पे स्पेस लिमिट हो, मतलब बहुत छोटी जगह हो जहाँ पे कैपेसिटर को लगाया जा सके, जिसकी जो डायमेंशन है मतलब उसका क्षेत्रफल वगैरह वो बहुत कम हो, वहाँ पे इसका इस्तेमाल किया जाता है। आप देख सकते हैं मोनोलिथिक कैपेसिटर, फिल्म कैपेसिटर आमतौर पर उपयोग किए जाते हैं क्योंकि इनके कॉम्पैक्ट आयाम सीमित स्थान वाले उच्च घनत्व अनुप्रयोग के लिए वांछित होते हैं। तो आप देख सकते हैं सेरेमिक ये छोटे भौतिक आकार में कम लागत और उच्च क्षमता प्रदान करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये सेरेमिक के बने होते हैं और ये उच्च क्षमता प्रदान करते हैं। अब आप देख सकते हैं ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, what is unit of susceptance, susceptance की इकाई क्या है? तो आप देख सकते हैं कंडक्टेंस क्या होता है, कंडक्टेंस होता है प्रतिरोध का उल्टा, और इसका जो आ, मात्रक है ये सीमेंस से आप देख सकते हैं चार्ट बना हुआ है आपके सामने। दूसरा इसको मोह भी बोलते हैं। ससेप्टेंस जो है उस उसको आप देख सकते हैं, ससेप्टेंस क्या है, ससेप्टेंस जो है वो है आपका रेसिप्रोकल ऑफ रिएक्टेंस। जो रिएक्टेंस होता है जिसको एक्स बोलते हैं, एक्सएल एक्सी, एक्सएल होता है इंडक्टिव रिएक्टेंस, एक्सी होता है कैपेसिटिव रिएक्टेंस। तो ससेप्टेंस जो होता है वो आपका रिएक्टेंस का उल्टा होता है, और जैसा कि रिएक्टेंस का मात्रक ओम्स होता है तो ओम्स इसका उल्टा क्या होगा, मो होगा, और इसका जो एसआई मात्रक है वो सीमेंस है। वैसी एडमिटेंस जेड, तो जेड का उल्टा जो होता है वो होता है इम्पीडेंस का उल्टा होता है एडमिटेंस, और इसका भी जो मात्रक होता है वो सीमेंस होता है, और Y equal to one upon Z होता है। तो ये सारे आपको फॉर्मूले बाई हार्ट याद होने चाहिए कि कंडक्टेंस का कंडक्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस का उल्टा, ससेप्टेंस क्या होता है, रिएक्टेंस का उल्टा, एडमिटेंस का उल्टा आपका होता, एडमिटेंस आपका इम्पीडेंस का उल्टा। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए अच्छी तरीके से। ससेप्टेंस आप देख सकते हैं क्या है। Susceptance is a measure of how easy it is for alternating current to pass through a capacitance or an inductance, while reactance is the measure of how much a circuit reacts against change in current over time. Susceptance is the measure of how much a current is susceptible to conducting a charging current. तो जो आपका देख सकते हैं ससेप्टेंस इस बात का माप है कि अल्टरनेटिंग करंट के लिए कैपेसिटर या इंडक्टर से गुजरना कितना आसान है। तो ससेप्टेंस क्या है? ससेप्टेंस बेसिकली क्या है, जैसे प्रतिरोध में जो कंडक्टेंस होता है वो क्या होता है, इस बात का मेजरमेंट होता है कि किसी भी धातु से धारा कितनी जल्दी बह सकती है। उसी प्रकार ससेप्टेंस क्या होता है, किसी भी प्रतिरोध, किसी भी संधारित्र और प्रेरक से धारा कितने आसानी से बह सकती है उसको ससेप्टेंस बोला जाता है। तो आप इसको आसान भाषा में समझ सकते हैं कि ससेप्टेंस जो होता है वो रिएक्टेंस का उल्टा होता है। अब आपके सामने एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, what is the resistance of inductive coil takes 5 ampere current across 240 50 hertz supply 0.8 power factor. प्रेरक कुंडली का प्रतिरोध क्या होगा जो 240 वोल्ट पर 5 एम्पियर धारा ले 50 हर्ट्ज आपूर्ति करे और 0.8 शक्ति गुणांक हो। तो आप देख सकते हैं जो इम्पीडेंस का फॉर्मूला होता है ये होता है Z equal to V by I। आपको वोल्टेज पता है 240 और धारा पता है 5 एम्पियर, तो इससे आपको इम्पीडेंस पता चल जाएगा। अब आपको इम्पीडेंस पता चल गया तो आपको पता है कि जो शक्ति गुणांक है ये आर बाई जेड होता है, तो शक्ति गुणांक आर बाई जेड हो गया। तो आपको शक्ति गुणांक की वैल्यू पता है 0.8 और जेड की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, तो आप आर की वैल्यू इसमें निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन जो है, how the resonant frequency can be increased in AC circuit. AC श्रेणी परिपथ में अनुनाद आवृत्ति को कैसे बढ़ाया जा सकता है? तो आप देख सकते हैं जो अनुनाद हो की कंडीशन होती है F equal to one upon two pi under root L C. आप देख सकते हैं लास्ट में लिखा है F R equal to one upon two pi under root L C. तो फ्रीक्वेंसी को कैसे बढ़ाया जा सकता है? फ्रीक्वेंसी को बढ़ाने के लिए आपको या तो इंडक्टेंस को मतलब प्रेरक को कम करना होगा, या तो कैपेसिटेंस को कम करना होगा, या तो आपको दोनों को कम करना होगा। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो बी हो जाएगा, और बाकी सी और डी और ए क्यों नहीं होगा ये आप देख सकते हैं कि ये इस पर डिपेंड ही नहीं कर रहा है। अगला क्वेश्चन क्या है, what is the formula for three phase reactive power if the line voltage V L and line current is I L.
तो जैसा कि आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि जो आपका रिएक्टिव पावर का जो थ्री फेज में फार्मूला होता है इसमें कोई भी नहीं है, क्योंकि जो पावर ट्रायंगल होता है हम आपको नीचे डिस्कस भी करेंगे, उसके बाद आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। पावर ट्रायंगल में हमने सब डिस्कस किया हुआ है कि जो एक्टिव पावर होती है उसका क्या फार्मूला होता है, रिएक्टिव पावर का क्या फार्मूला होता है, आभासी शक्ति का क्या होता है, ये सारी चीज़ें हमने नीचे डिस्कस की हुई है, आप देख सकते हैं। Three phase power, three phase जो लाइन होती है उसमें पावर क्या होता है आप देख सकते हैं। एक्टिव पावर जो होती है P T equal to root three line to line voltage into line current into शक्ति गुणांक। तो रूट थ्री केवल जो पहले हम सिंगल फेज में यूज़ करते थे उसी में आपको रूट थ्री को केवल मल्टीप्लाई कर देना, आपके सारे ऑप्शन सेम रहेंगे। जैसे एपरेंट पावर जिसको आप बोलते हैं एपरेंट पावर, जो S T equal to root three V L I L हो जाएगा। थ्री फेज रिएक्टिव पावर जो आपकी होगी Q P equal to V P I P sine P, तो ये आपकी फेज रिएक्टिव पावर हो गई। और टोटल रिएक्टिव पावर आपकी हो गई Q T equal to three V P I P sine phi, आप देख सकते हैं। तो ये आपकी हो गई रिएक्टिव पावर। बाकी आपकी जो रिएक्टिव पावर होती है उसको अगर आप लाइन के टर्म्स में लिखेंगे तो ये हो जाएगी root three V L I L sine theta. अब अगला क्वेश्चन है, what is the main cause for below 0.5 lagging power factor in three phase system. तीन कल्य प्रणाली में शक्ति गुणांक 0.5 पश्चगामी, पश्चगामी से नीचे होने के मुख्य कारण क्या है? तो आप इसमें देख सकते हैं इसका क्या है रीज़न। इसका जो सही रीज़न है वो reactive power due to more inductive load, प्रेरक भार के कारण शक्ति। तो कुल मिला के इसका कहने का मतलब ये है कि किसी भी सिस्टम की जो आपकी शक्ति गुणांक होता है वो ज़ीरो पॉइंट कम फाइव से लैगिंग कब हो जाता है, मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव से कम और लैगिंग कब हो जाता है। तो कहीं भी आपका लैगिंग शब्द आता है तो आपको ये पता चल जाना चाहिए कि लैगिंग मतलब प्रेरक, और जहाँ प्रेरक की वैल्यू अधिक हो जाएगी तो आपका जो पावर फैक्टर होगा वो शक्ति गुणांक होगा वो लैगिंग हो जाएगा। तो आप यहाँ से इस चीज़ को देख सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन जो है, what is the current in neutral conductor in three phase unbalance load in star connected system. Star संयोजी सिस्टम में तीन कल आप सं-, संतुलित भार में उदासीन चालक में धारा क्या है, मतलब जो न्यूट्रल वायर है स्टार कनेक्शन में उसमें कितनी धारा बहती है बैलेंस सिस्टम में। इसका जो सही जवाब है ये है lesser than the lowest current in, in any one of the phase, मतलब कलाओं में से सबसे कम धारा की तुलना में कम, मतलब जो सबसे कम फेज में धारा बह रही होगी उससे भी कम धारा बहती है न्यूट्रल में। आपको इसका सही जवाब कमेंट में देना है कि न्यूट्रल में सबसे कम धारा क्यों बहती है। क्वेश्चन मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ, what is the current in neutral conductor in three phase unbalance load in star connected system. मतलब अनबैलेंस लोड है और सिस्टम स्टार कनेक्टेड है तो उसके न्यूट्रल में कितनी धारा बहेगी, ये आपको हमें कमेंट में बताना है। Thank you.